हमसे क्या भूल हुई जो ये सज़ा हमको मिली? यही सवाल पूछ रहे हैं पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी कांग्रेस आला कमान से। दरअसल चरणजीत सिंह चन्नी जो पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री थे और पंजाब में कांग्रेस के एक बड़े दलित चेहरे थे, वो लोकसभा उपचुनाव जलंधर से लड़ना चाहते थे, वो congress party का टिकट चाहते थे, लेकिन congress party ने उनको टिकट नहीं दिया। congress party ने अपने नाम के, अपने उम्मीदवार के नाम का ऐलान कर दिया और करमजीत कौर चौधरी अब जलंधर से लोकसभा का उपचुनाव कांग्रेस के टिकट पर लड़ेंगी। चरणजीत सिंह चन्नी का कद इतना बड़ा था, चुनाव हारना अपनी जगह पर है, कांग्रेस सरकार में नहीं आई। दरअसल चरणजीत सिंह चन्नी का राजनीतिक पतन इतनी जल्दी कैसे हो गया कि वो मुख्यमंत्री भी बने, दो दो सीटों से विधानसभा का उपचुनाव भी हार गए और इसके बाद जब उन्होंने अपनी पार्टी से लोकसभा उपचुनाव के लिए टिकट मांगा तो कांग्रेस ने वह भी नहीं दिया। वो भी तब जबकि चुनाव आयोग ने चुनाव की तारीखों का ऐलान नहीं किया, लेकिन कांग्रेस ने अपने उम्मीदवार का ऐलान कर दिया। आखिर इतने आनन फानन में कांग्रेस ने अपने उम्मीदवार का ऐलान किया क्यों और उन्होंने अपने पूर्व सीएम को टिकट क्यों नहीं दिया, यह एक बड़ा सवाल है। हम आपको बताते हैं, पंजाब की राजनीति में अचानक से उभर गए चरणजीत सिंह चन्नी, जिन्हें कांग्रेस ने कैप्टन अमरिंदर सिंह जैसे बड़े नेता को हटाकर मुख्यमंत्री पद की कुर्सी सौंप दी, मुख्यमंत्री पद की कमान सौंप दी। हालांकि चरणजीत सिंह चन्नी का कांग्रेस में विरोध हो रहा था, कांग्रेस के बड़े नेता उनके पक्ष में नहीं थे, फिर भी कांग्रेस हाईकमान ने बड़ा रिस्क लिया, उनको मुख्यमंत्री तो बनाया ही, इस बात की घोषणा भी कर दी कि जो आगामी विधानसभा के चुनाव होंगे वो चरणजीत सिंह चन्नी के नेतृत्व में ही congress party लड़ेगी। कांग्रेस ने ऐसा किया भी, लेकिन नतीजा क्या हुआ? चरणजीत सिंह चन्नी दो सीटों से चुनाव लड़ रहे थे, वो दोनों सीटों से खुद तो चुनाव हारे ही, कांग्रेस की भी लोटिया पंजाब में डूब गई। इसके बाद हुआ क्या, चरणजीत सिंह चन्नी विदेश चले गए। चरणजीत सिंह चन्नी चुनाव हारने के बाद, बाद लगातार 10 महीने तक अमेरिका रहे। पंजाब के लोग ये बार-बार सवाल पूछने लगे, यह सवाल मीडिया के जरिए उठने लगा कि चुनाव हारना जीतना तो राजनीति में चलता ही रहता है, लोग अपना जनादेश किसी को देते हैं तो किसी को ताज सौंप देते हैं, किसी से कुर्सी छीन भी लेते हैं। ऐसे में अपना देश, अपना राज्य, अपना क्षेत्र छोड़कर 10 महीने के लिए चले जाना ये कहाँ तक उचित था? क्या राजनीति में इस तरीके की कभी परंपरा रही है? दरअसल देश की राजनीति में तो ऐसी परंपरा रही है कि चुनाव हारने के बाद भी नेता अपने क्षेत्र में जाता है, अपने लोगों के बीच जाता है, जनादेश को कबूल करता है, जनादेश का सम्मान करता है और जो भी वोट उसे मिला उसके लिए वो लोगों के प्रति अपना आभार व्यक्त करता है। लेकिन चरणजीत सिंह चन्नी ने ऐसा नहीं किया। चरणजीत सिंह चन्नी चुनाव हारने के बाद 10 महीने तक विदेश में डटे रहे, वो लौट कर नहीं आए। इससे congress party की इमेज को धक्का पहुंचा। ये वजह रही कि कांग्रेस ने उनको जालंधर लोकसभा सीट से उपचुनाव में अपना उम्मीदवार नहीं बनाया। दूसरा मामला ये था कि पंजाब के विजिलेंस विभाग ने चरणजीत सिंह चन्नी के खिलाफ लुकआउट नोटिस जारी किया हुआ है। हालांकि चन्नी ने यह खुद ही कहा था कि वो विदेश नहीं जाएंगे, इसके बावजूद पंजाब की आम आदमी पार्टी की सरकार ने, भगवंत मान की सरकार ने उनके खिलाफ भ्रष्टाचार के मामले में लुकआउट नोटिस जारी कर दिया। लेकिन खास तौर पर जो सवाल है, वो सबसे बड़ा जो सवाल था, जो चरणजीत सिंह चन्नी के ऊपर सबसे बड़ा दाग था, वो यह था कि उनके नेतृत्व में कांग्रेस विधानसभा का चुनाव हार गई। कांग्रेस ने एक बड़ा प्रयोग किया था। पंजाब में सबसे ज़्यादा दलित वोटर बनाए बताए जाते हैं। चरणजीत सिंह चन्नी खुद दलित तबके से आते हैं और दलित समाज से आने के बावजूद पंजाब में कांग्रेस का सूपड़ा साफ हो गया एक तरीके से। हालांकि कांग्रेस ही पंजाब की मुख्य विपक्षी पार्टी है और चरणजीत सिंह चन्नी के नेतृत्व में ही कांग्रेस को हार का सामना करना पड़ा। हार के बाद चन्नी जिस तरीके से विदेश गए, उससे congress party की इमेज को धक्का पहुंचा। इसके बाद जिस तरीके से अब भ्रष्टाचार के मामले को लेकर जो लुकआउट नोटिस विजिलेंस ने जारी कर दिया है, ऐसे में कांग्रेस नई मुसीबत मोल नहीं लेना चाहती थी। लगातार चरणजीत सिंह चन्नी के ऊपर आरोप दर आरोप लग रहे थे और एक और आरोप अगर टिकट देने के बाद इन एक और आरोप लगता कि congress party ऐसे नेताओं को बढ़ावा दे रही है जो चुनाव हारने के बाद जनता के बीच से गायब हो जाते हैं या जिनके खिलाफ विजिलेंस की जांच चल रही है। ऐसे ही तमाम पॉलिटिकल अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।